हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? Welcome you all once again. आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है, हम B.Sc part first के लिए यूनिट थर्ड शुरू किए हुए हैं और उसमें हमने काफ़ी सारी चीज़ें पढ़ ली हैं, जो कि है हमारी stereochemistry of organic compounds. Organic compounds की त्रिविम रसायन stereochemistry कैसी होती है, उसमें हम काफ़ी कुछ देख चुके हैं। जैसे कि हम देख चुके हैं कि कैसे समावयवता क्या होती है, कितने प्रकार की होती है, कैसी होती है, कितने प्रकार की होती है। इसके अलावा हम देख चुके हैं प्रकाशिक समावयवता को हम डिटेल में स्टडी कर रहे थे, जहाँ पर हमने देखा था कि प्रकाशिक समावयवता क्या होती है और वो कौन से मॉलिक्यूल हैं जो प्रकाशिक समावयवता को प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, फिर हमने क्या, हमने आर एस निकालना सीखा, हमने डी एल नोमेनक्लेचर सीखा, फिर हमने आर एस निकालना सीखा। किसमें? वेज रिप्रेजेंटेशन में। अब तक जो हमने आर एस निकालना सीखा है वो किसमें था? वेज रिप्रेजेंटेशन में। अगर मॉलिक्यूल किसमें दे रखा हो? वेज में दे रखा हो। ठीक है, अब हम देखेंगे आज अगर फिशर में दे रखा हो, अगर हमने जो रिप्रेजेंटेशन चुनी है वो फिशर है या हमारा मॉलिक्यूल फिशर रिप्रेजेंटेशन में दिया गया है, तो फिर हम कैसे उसका आर एस करेंगे वो आज हम देखने वाले हैं। ठीक है, तो हम क्या देखने वाले हैं? फिशर रिप्रेजेंटेशन में आर एस नोमेनक्लेचर। फिशर रिप्रेजेंटेशन में आर एस नोमेनक्लेचर नामकरण, यानी कि हम देखेंगे कि हम किस प्रकार से मॉलिक्यूल का आर एस करेंगे अगर हमारा मॉलिक्यूल फिशर में दिया गया हो। तो जैसा कि आप सभी को पता है, मैं सारी रिप्रेजेंटेशन पहले ही एक लेक्चर में पढ़ा चुकी हूँ, है ना, जिसमें मैंने सारी रिप्रेजेंटेशन बारी बारी पढ़ाई थी, वेज, फिशर, न्यूमैन, साहोर्स। तो आप जानते हैं फिशर रिप्रेजेंटेशन कैसी होती है। फिशर रिप्रेजेंटेशन जो होती है वो एक टू डी रिप्रेजेंटेशन है। कैसी रिप्रेजेंटेशन है? टू डी रिप्रेजेंटेशन है। ठीक है, यहाँ पर चार बॉन्ड्स होते हैं, यानी चार बॉन्ड ना कह करके मैं ये कह लूँ, अगर ये क्या है, एक वर्टिकल लाइन है और एक ये क्या है, हॉरिजॉन्टल, ये लाइन होती है हॉरी हॉरिजॉन्टल हॉरिजॉन्टल लाइन, जिसे बोलते हैं हम क्षैतिज रेखा, हॉरिजॉन्टल लाइन क्षैतिज रेखा। और ये क्या है हमारी, ये होती है वर्टिकल लाइन, ऊर्ध्वाधर, ऊर्ध्वाधर रेखा, ये है हमारी ऊर्ध्वाधर रेखा।
तो क्या होता है, यहाँ पर दो तरह की लाइंस होती हैं, एक वर्टिकल लाइन होगी और एक होती है हॉरिजॉन्टल लाइन, ठीक है। आपको मैं पहले ही बता चुकी हूँ जब मैंने रिप्रेजेंटेशन पढ़ाई थी कि ये जो दो बॉन्ड होते हैं, ये जो वर्टिकल लाइन, अगर कोई मॉलिक्यूल इस वर्टिकल लाइन पर सॉरी हॉरिजॉन्टल लाइन पर उपस्थित है, ये कैसी है, हॉरिजॉन्टल लाइन पर उपस्थित है, तो अगर कोई मॉलिक्यूल इस हॉरिजॉन्टल लाइन पर उपस्थित है तो इसका मतलब वो कहाँ उपस्थित है, एबव the plane. ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन होती हैं ये कैसी होती हैं, ये होती हैं तल के, तल के ऊपर। अगर मैं वेज बनाऊं, इनका वेज रिप्रेजेंटेशन दिखाऊं, यानी तल के ऊपर या तल के नीचे, तो कैसे दिखाऊंगी? तो मैंने बताया था ये जो दो लाइन होती है कैसी होती है, तल के ऊपर, यानी कि ये ऐसे होती हैं जैसे ये समझिए आपकी तरफ आ रही है, आपकी आंखों की तरफ आ रही है। और ये जो दो बॉन्ड होते हैं वर्टिकल, ये कैसे होते हैं, ये होते हैं बिलो the plane, तल के पीछे, यानी कि ये आपसे दूर जा रहे हैं। तो ये क्या होते हैं, ये होते हैं तल के पीछे। ये मैं क्यों बता रही हूँ फिर से, इसलिए बता रही हूँ क्योंकि जब भी हम आर एस करेंगे तो मैंने एक पॉइंट लिखाया था कि बॉन्ड की जो क्या कहते हैं ओरिएंटेशन है वो हमेशा डिफाइन होनी चाहिए, यानी बॉन्ड कहाँ पर उपस्थित है, तल पर उपस्थित है, तल के ऊपर उपस्थित है या तल के नीचे उपस्थित है, ये हमेशा क्या रहना चाहिए, डिफाइन रहना चाहिए। इसलिए तो इन अगर कोई हमारा मॉलिक्यूल इन दो लाइनों पर उपस्थित है, इसका मतलब वो कहाँ है, तल के ऊपर उपस्थित है। अगर इस पे वर्टिकल लाइन पर उपस्थित है हमारा मॉलिक्यूल, इसका मतलब वो कहाँ है, तल के पीछे उपस्थित है। तो अब हम देखते हैं कि हम फिशर में मॉलिक्यूल को आखिर हम कैसे आर एस करेंगे, क्या करेंगे हम फिशर में, देखते हैं। ठीक है, केस फर्स्ट, दो तरीके से फिशर में नोमेनक्लेचर कर सकते हैं, दो तरीके से नामकरण कर सकते हैं। पहले पहला केस देखते हैं, फिर दूसरा केस देखेंगे। ठीक है, कैसे देखेंगे, मान लो हमारा मॉलिक्यूल, मान लो हमको ऐसे मॉलिक्यूल दिया हुआ है, ओ एच एच ये दे रखा है, सी एच ओ नीचे दे रखा है, C H two O H दे रखा है, इस तरीके से दे रखा है। ठीक है, ये हमारा मॉलिक्यूल है। यहाँ पर हम देखें चार ग्रुप जुड़े हुए हैं, कार्बन से चार अलग-अलग ग्रुप जुड़े हुए हैं। ये जो हमारा कार्बन है ये क्या है, स्टीरियोजेनिक सेंटर या कायरल सेंटर है ये हमारा। ठीक है, यहाँ पर जो कार्बन है उससे चार अलग-अलग ग्रुप जुड़े हुए हैं। तो सबसे पहला काम क्या करना है, सबसे पहला काम तो हमें वही करना है जो हम करते आ रहे थे, प्रायोरिटी डिसाइड करनी है। सबसे पहले क्या देनी है, प्रायिकता देनी है कि पहली प्रायिकता किसे देंगे और लास्ट प्रायिकता किसे देंगे। तो सबसे पहले प्रायोरिटी देख लीजिए। प्रायोरिटी देखें तो यहाँ से इधर गए कार्बन, यहाँ पर भी आए तो कार्बन, इधर गए तो ऑक्सीजन, इधर गए तो हाइड्रोजन। तो यहाँ से डायरेक्ट, यहाँ पर तो कार्बन कार्बन है, डायरेक्ट कौन जुड़ा हुआ है, यहाँ पर डायरेक्ट इस कार्बन से डायरेक्ट कौन जुड़ा हुआ है, कार्बन। यहाँ पर भी डायरेक्ट कौन जुड़ा हुआ है, कार्बन। लेकिन यहाँ पर डायरेक्ट कौन जुड़ा हुआ है, ऑक्सीजन। तो कार्बन और ऑक्सीजन में से किसका एटॉमिक नंबर ज़्यादा है, ऑक्सीजन का। तो पहली प्रायोरिटी किसको मिल जाएगी, ऑक्सीजन को। पहली प्रायोरिटी ऑक्सीजन को।
हम जानते हैं हाइड्रोजन तो इनमें सबसे छोटा ग्रुप है जिसका एटॉमिक नंबर सबसे कम है, तो चौथी प्रायोरिटी तो इसी को दे दी। कोई भी ग्रुप हो चौथी प्रायोरिटी हमेशा किसको जाएगी? हाइड्रोजन। अगर हाइड्रोजन मौजूद है तो उसको हमेशा लास्ट प्रायोरिटी जाएगी, क्योंकि उसका एटॉमिक नंबर सबसे कम है और उससे कम एटॉमिक नंबर वाला तो कोई एटम है ही नहीं, है ना। अब इन दोनों में डिसाइड करना है कि सेकंड और थर्ड प्रायोरिटी हम किसको देंगे। तो देखते हैं इस कार्बन से क्या जुड़ा हुआ है। इस कार्बन से दो हाइड्रोजन क्या जुड़े हुए हैं? हाइड्रोजन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। इस कार्बन से दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है। और ये कार्बन कैसा है? ये कार्बन इस तरीके से है, सी एच ओ, है ना। यानी कि यहाँ पर कार्बन से डबल बॉन्ड से ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है, और जहाँ पर भी डबल बॉन्ड होगा वहाँ पर डबल बॉन्ड क्या हो जाता है? डुप्लीकेट हो जाता है। ट्रिपल बॉन्ड होगा, ट्रिप्लीकेट हो जाता है। तो ये क्या है? डबल बॉन्ड। तो कैसे डुप्लीकेट करेंगे? इस बॉन्ड को हटाएंगे, एक बॉन्ड को, यहाँ कार्बन से और ऑक्सीजन से एक एक बॉन्ड जोड़ा, ठीक है। ऑक्सीजन से किसको जोड़ा? कार्बन को। कार्बन से किसको जोड़ा? ऑक्सीजन को। अब देखते हैं यहाँ पर कार्बन से कौन-कौन जुड़ा हुआ है? दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन डायरेक्टली जुड़ा हुआ है कार्बन से। और यहाँ कार्बन से क्या-क्या जुड़ा हुआ है? यहाँ कार्बन से जुड़ा हुआ है एक तो ये वाला हाइड्रोजन, एक ये वाला ऑक्सीजन और एक ये वाला ऑक्सीजन। तो देख लो अब कौन जीत गया। यहाँ तो दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन है, वहाँ एक हाइड्रोजन दो ऑक्सीजन है। कौन जीत गया? ये जीत गया भाई, इनको नंबर मिल गया दूसरा नंबर, और ये हो गया हमारे थर्ड नंबर पे। ये क्या हो गया हमारे थर्ड नंबर पे। अब हम क्या करेंगे? अब हमें आर एस निकालना है। अब गड़बड़ हो गई। हम जानते हैं कि ये जो, अगर ये दोनों जो ग्रुप हैं ये कैसे हैं? बिलो the plane है। ये दोनों ग्रुप कैसे हैं? बिलो the plane. अभी अभी बताया था इस लाइन पर जो होंगे एटम, इस लाइन पर होने का मतलब क्या है? इस लाइन पर होने का मतलब है बिलो the plane. तो ये वाला ग्रुप और ये वाला ग्रुप कैसा है? तल के पीछे है। और इस लाइन पर कोई एटम होगा, इसका मतलब क्या है? एबव the plane. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है एबव the plane, यानी कि ये कहाँ पर उपस्थित है? एबव the plane उपस्थित हैं। अब यहाँ पर क्या है, हमारा जो हाइड्रोजन है, इसका मतलब जो हमारा हाइड्रोजन है वो कहाँ है? तल के ऊपर उपस्थित है। हाइड्रोजन कहाँ मौजूद है? तल के ऊपर। और हम जानते हैं हाइड्रोजन को कहाँ होना चाहिए? तल के पीछे होना चाहिए। यानी कि हाइड्रोजन को या तो इस जगह पर होना चाहिए या तो इस जगह पर होना चाहिए, क्योंकि ये दोनों ही पोजीशन क्या है? तल के पीछे। तो हाइड्रोजन को हमेशा कहाँ होना चाहिए? बिलो the plane, तल के पीछे होना चाहिए। गड़बड़ हो गई। अब हम क्या करेंगे? अब हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, जो हमने वेज में किया था, जब हाइड्रोजन कहाँ पर था? तल पर उपस्थित था। क्या किया था? इंटरचेंज किया था। हमें हाइड्रोजन यहाँ होना चाहिए, बिलो the plane होना चाहिए, लेकिन है कहाँ? एबव the plane. तो हम क्या करेंगे? इंटरचेंज करेंगे। कौन सा इंटरचेंज? डबल इंटरचेंज करेंगे। क्या करेंगे? डबल इंटरचेंज करेंगे। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं, यदि फिशर रिप्रेजेंटेशन में फोर्थ, फोर्थ प्रायिकता वाला समूह, फोर्थ प्रायिकता वाला समूह कहाँ उपस्थित है? तल के ऊपर उपस्थित है। तो क्या करेंगे? तो डबल इंटरचेंज करते हैं। क्या करेंगे? डबल इंटरचेंज, अदला बदली करेंगे, डबल अदला बदली करेंगे। डबल इंटरचेंज का मतलब अदला बदली करेंगे, वो भी कैसी? डबल, यानी दो बार। तो क्या करेंगे, इसको मैं ऐसे लिख दूं, या प्रायोरिटी डिसाइड हो गई तो मैं इसको ऐसे लिख दूं मॉलिक्यूल को, ये क्या है, C double bond O H, ठीक है। एल्डिहाइडिक ग्रुप प्रायोरिटी तो हमने डिसाइड कर दी, ये दूसरी प्रायोरिटी है, ठीक है। बाकी चीज़ों को मैं मिटा दे रही हूँ ताकि होश पोश ना हो जाए बहुत, ठीक है। ये हो गया। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, हाइड्रोजन एबव है, कैसा है, एबव the plane है, बिलो the plane ले जाना है, तो क्या करना पड़ेगा, डबल इंटरचेंज करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम करेंगे फर्स्ट परिवर्तन, फर्स्ट इंटरचेंज करेंगे। पहला इंटरचेंज में क्या करेंगे, मान लो हमने पहला इंटरचेंज इन दोनों के बीच में किया, किसके बीच में, इन दोनों के बीच में किया फर्स्ट इंटरचेंज। ये दोनों अपनी पोजीशन चेंज करेंगे, तो यहाँ पर कर दिया हमने इंटरचेंज, तो क्या होगा, हमें मिलेगा ये हाइड्रोजन आ गया यहाँ और C H two O H आ गया ऊपर, यहाँ बचा हुआ है ओ एच और यहाँ क्या बचा हुआ है सी एच ओ। पहला इंटरचेंज किया है। अब भाई ये तो क्या हो गया, अब हमारा काम तो हो गया, हाइड्रोजन कहाँ आ गया, बिलो the plane आ गया, तो हम नामकरण कर, वो नोमेनक्लेचर कर देते हैं। लेकिन नहीं, अभी इन दोनों ने पोजीशन चेंज की है, तो क्या ये दोनों भैया जो हैं बैठे हुए यहाँ पर, इनको अच्छा लगेगा क्या, इन्होंने अपनी जगह चेंज की है तो ये भी तो अपनी जगह चेंज करना चाहेंगे, तो ये क्या करेंगे, अब क्या होगा, सेकंड परिवर्तन, इन दोनों को बुरा लग रहा है भाई, तो ये दोनों भी क्या करेंगे, अपनी पोजीशन को चेंज करेंगे। तो यहाँ आ जाएगा ओ एच, ये आ गया सी एच ओ, ये आ गया C H two O H और नीचे आ गया हाइड्रोजन, ठीक है। हाइड्रोजन क्या प्रायोरिटी दी थी, ओ एच को कौन सी प्रायोरिटी दी थी हमने, ओ एच को दी थी one, C H two O H को दी थी थ्री, सी एच ओ को कौन सी दी थी टू, और हाइड्रोजन को कौन सी दी है फोर। अब हमने डबल इंटरचेंज कर लिया है, अब हमने डबल इंटरचेंज कर लिया है। अब क्या करेंगे, अब हम वही करेंगे जो हम करते आ रहे थे, क्या कि हाई प्रायोरिटी से लो प्रायोरिटी की तरफ चलेंगे, हाई प्रायोरिटी से लो प्रायोरिटी की तरफ चलेंगे। तो हम यहाँ लिख सकते हैं, आगे हम क्या करने वाले हैं, आगे हम क्या करने वाले हैं, आगे हम करने वाले हैं, यदि फोर्थ प्रायोरिटी ग्रुप तल के नीचे उपस्थित है, नीचे उपस्थित है, तल के नीचे यानी बिलो the plane. अब हाइड्रोजन हमने लिया है बिलो the plane, तो तल के नीचे उपस्थित है, तो क्या करेंगे, तो क्या करेंगे, उच्च प्रायिकता से, उच्च प्रायिकता से, तो उच्च प्रायिकता से निम्न प्रायिकता की ओर चलने पर, चलने पर यदि मूवमेंट कैसा है, यदि मूवमेंट क्लॉकवाइज है तो क्या हो जाएगा हमारा आर, वही जो हम कल से करते आ रहे थे, जो वेज रिप्रेजेंटेशन में किया था। अगर हमारा फोर्थ प्रायोरिटी ग्रुप, जैसा कि वेज में देखा था हमने, अगर हमारा जो फोर्थ प्रायोरिटी ग्रुप है यानी जिसे हमने चौथी प्रायोरिटी दी है वो कहाँ पर है, तल के पीछे उपस्थित है, बिलो the plane उपस्थित है, तो हम क्या करेंगे, वही अपना नॉर्मल हाई प्रायोरिटी से लो प्रायोरिटी की तरफ चलेंगे। और अगर हमारा मूवमेंट क्लॉकवाइज है तो क्या हो जाएगा आर, और यदि मूवमेंट एंटी क्लॉकवाइज है, एंटी क्लॉकवाइज है तो क्या हो जाएगा एस। वही है जो हम कल से करते आ रहे हैं, जो अब तो आपको रट गया होगा कि अगर हमारा चौथा प्रायोरिटी ग्रुप, चौथी प्रायिकता वाला समूह तल के पीछे उपस्थित है, तो जब हम हाई प्रायोरिटी से लो प्रायोरिटी की तरफ जाते हैं, यानी उच्च प्रायिकता से निम्न प्रायिकता की ओर जाते हैं, तो अगर हमारा मूवमेंट जाते टाइम जो हमारा मूवमेंट होगा क्लॉकवाइज होगा तो आर, एंटी क्लॉकवाइज होगा तो एस। तो जैसा कि अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, हाई से लो की तरफ जाएँगे, वन से ये वन है, वन से गए टू, टू से गए थ्री, ठीक है। मूवमेंट कैसा है, मूवमेंट की डायरेक्शन क्या है, वन से गए टू, टू से गए थ्री, मूवमेंट की डायरेक्शन क्या है, घड़ी की दिशा में, क्लॉकवाइज है। मूवमेंट कैसा है, क्लॉकवाइज है। और अगर मूवमेंट क्लॉकवाइज है, मूवमेंट कैसा है, क्लॉकवाइज है, तो क्या हो जाएगा, ये आर हो जाएगा। तो इसका मतलब ये जो मॉलिक्यूल हमने लिया है ये क्या है, आर है। कैसा होगा, आर होगा, क्योंकि चौथा ग्रुप जो है वो बिलो the plane आ गया है, और बिलो the plane आ गया है तो जब हम हाई प्रायोरिटी से लो प्रायोरिटी की तरफ गए तो मूवमेंट कैसा रहा, क्लॉकवाइज, इसलिए ये हो गया आर। अगर एंटी क्लॉकवाइज होता मूवमेंट तो ये क्या हो जाता, एस। तो जल्दी से नोट कीजिए, फिर आगे कुछ एग्जाम्पल्स करते हैं। नोट कीजिए जल्दी से, स्क्रीनशॉट लीजिए, ठीक है, मिटा देती हूँ। कुछ एग्जाम्पल्स करते हैं।
या एग्जाम्पल से पहले दूसरा केस देख लेते हैं, फिर एग्जाम्पल इकट्ठे करेंगे, एक साथ एग्जाम्पल करेंगे, ठीक है। दूसरा देख लेते हैं, केस सेकंड। ये एक्चुअल में केस नहीं है, तरीके हैं आर एस नोमेनक्लेचर करने के। एक तरीका तो हमने अभी देखा कि जब हमारा हाइड्रोजन एबव द प्लेन था तो हमें क्या करना चाहिए था, हमारा फोर्थ फोर्थ ग्रुप कहाँ होना चाहिए, हमेशा बिलो द प्लेन होना चाहिए। तो उसके लिए हमने क्या किया, डू डबल इंटरचेंज किया। हमने क्या किया, डबल इंटरचेंज किया। डबल इंटरचेंज मतलब दो बार पोजीशन को चेंज किया ग्रुप्स की, ठीक है, फिर उसका आर एस किया तो निकल कर आ गया। अगर हम पोजीशन चेंज ना करें तो क्या हम आर एस कर सकते हैं? यानी कि अगर हमारा हाइड्रोजन एबव द प्लेन है वैसा ही रहने दें, हम नहीं कर रहे डबल इंटरचेंज, तो क्या हम आर एस कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। वही सेकंड तरीका हम देख रहे हैं, सेकंड तरीका या सेकंड केस, ठीक है। तो कैसे करेंगे, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यदि फोर्थ प्रायिकता वाला समूह, यदि फोर्थ प्रायिकता वाला समूह कहाँ है, तल के ऊपर उपस्थित है, तल के ऊपर उपस्थित है तो, तो क्या करेंगे, तो वही करेंगे जो कल हमने वेज में किया था, जब हाइड्रोजन एबव द प्लेन आ गया था। वेज में हमने क्या किया था, जैसे ही हाइड्रोजन बिलो से कहाँ गया था, एबव आ गया था, उल्टा हो गया था, तो आर एस भी क्या हो गया था, उल्टा हो गया था। वही सारे काम किए थे, प्रायोरिटी दी, हाई से लो की तरफ गए, बस क्या चेंज हो गया, अगर क्लॉकवाइज मूवमेंट है तो होना चाहिए था आर, लेकिन आर ना होकर के आर का उल्टा एस, क्योंकि हाइड्रोजन की पोजीशन उल्टी हो गई है। तो यहाँ पर भी वही होगा। तो क्या करेंगे, तो, तो क्या करेंगे, उच्च प्राथमिकता से निम्न प्राथमिकता की ओर जाने पर, की ओर जाने पर यदि मूवमेंट कैसा है, यदि मूवमेंट, यदि मूवमेंट क्लॉकवाइज है तो क्या हो जाएगा, यदि मूवमेंट कैसा है, यदि मूवमेंट क्लॉकवाइज है तो एस हो जाएगा। अब आर नहीं होगा, अब क्या हो जाएगा, एस, क्योंकि हाइड्रोजन की पोजीशन चेंज है, बिलो से कहाँ है, एबव है, इसलिए। और यदि मूवमेंट एंटी क्लॉकवाइज है, एंटी क्लॉकवाइज है तो क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा आर, क्योंकि होना क्या चाहिए था एस, लेकिन हाइड्रोजन उल्टा है इसलिए ये भी क्या हो जाएगा एस। तो वही केसेस हैं जैसे हमने वेज में किए थे आर एस नोमेनक्लेचर, उसी तरह से फिशर में करेंगे। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि हमने ये ले लिया, यहाँ पर है हमारे पास सी एच थ्री, यहाँ हाइड्रोजन, ये एन एच टू है और यहाँ पर लगा हुआ है सी ओ ओ एच। अब हमें इसका क्या करना है, आर एस करना है। हम जानते हैं ये वाली लाइन पे हाइड्रोजन है, इसका मतलब हाइड्रोजन कैसा है, एबव द प्लेन है। इसका मतलब क्या होता है, एबव द प्लेन. पहले सबसे पहला काम क्या करेंगे, प्रायोरिटी देने का। बाकी चीज़ें तो बाद में, सबसे पहला काम प्रायोरिटी देने का। तो इस कार्बन से चार अलग-अलग ग्रुप जुड़े हुए हैं, है ना, चार अलग-अलग ग्रुप जुड़े हुए हैं, तो हम क्या करेंगे, प्रायोरिटी देंगे। यहाँ से इधर गए कार्बन है, इस कार्बन से इधर गए डायरेक्टली कौन है, कार्बन। इस कार्बन से इधर आए डायरेक्टली कौन है, नाइट्रोजन। कौन जीत गया कार्बन और नाइट्रोजन में से? डायरेक्टली तो कार्बन ही कार्बन अटैच है ना, इस कार्बन से भी कार्बन जुड़ा हुआ है और यहाँ से भी जाने पर क्या है, कार्बन है, और यहाँ से डायरेक्ट जाएँगे तो नाइट्रोजन है। नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर ज़्यादा होगा इसलिए ये जीत गया, पहली प्रायोरिटी। ये पहली है तो हाइड्रोजन तो सबसे छोटा होता ही है, इसको हमने दे दी चौथी प्रायोरिटी। अब बात करें इनकी, तो इस पर, इस कार्बन पर आगे चलें, पहले गए इधर कार्बन, इधर भी कार्बन, बात नहीं बनी क्योंकि कार्बन कार्बन है। अब आगे चलेंगे तो आगे क्या है, इस कार्बन पर तीन हाइड्रोजन है आगे चले तो, और इस कार्बन पर क्या है, इस कार्बन पर तो दो ऑक्सीजन है, तो कौन जीत गया, सीधी सी बात है जिस पर ऑक्सीजन है वो जीत गया। तो ये दूसरा और इसको नंबर दिया हमने तीसरा, ठीक है। अब हम यहाँ पर इंटरचेंज नहीं करना चाहते, हम अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते कि पहले इंटरचेंज करेंगे फिर इनका नॉमेनक्लेचर करेंगे, हम तो डायरेक्ट करना चाहते हैं, ठीक है। हम इंटरचेंज नहीं करना चाहते, हम तो डायरेक्ट करेंगे। तो कर लीजिए भाई, क्या परेशानी है। क्या करेंगे, हाई से लो की तरफ जाएँगे, वन, तो वन से टू, टू से होते हुए थ्री की तरफ गए, ठीक है। वन से टू, टू से होते हुए हम कहाँ तक आए, थ्री की तरफ आए, वन टू थ्री। अब मूवमेंट कैसा रहा, ये कैसा है मूवमेंट, ये इस तरह का मूवमेंट है, ये कैसा है, घड़ी की दिशा में है। मूवमेंट कैसा है, घड़ी की दिशा में है, क्लॉकवाइज है, ठीक है, क्लॉकवाइज है। अगर मूवमेंट क्लॉकवाइज है तो होना क्या चाहिए था, आर होना चाहिए था आर, लेकिन आर नहीं होगा। ये क्यों नहीं होगा, क्योंकि हाइड्रोजन कैसा है, एबव द प्लेन है। हाइड्रोजन कैसा है, एबव द प्लेन है, और जब हाइड्रोजन एबव द प्लेन हो तो क्लॉकवाइज चलने पर क्या हो जाएगा, एस। आर होना चाहिए था लेकिन आर नहीं होगा, आर ना होकर के क्या होगा, एस। तो इसका मतलब ये मॉलिक्यूल कैसा है, एस है। तो इस तरह से हम आर एस कर सकते हैं फिशर में। अब जल्दी से नोट कीजिए, फिर हम कुछ एग्जाम्पल्स का, एग्जाम्पल्स को सॉल्व करते हैं, आर एस करते हैं उनका जल्दी से। ठीक है, करते हैं।
चलिए भाई कुछ मॉलिक्यूल्स का आर एस कर लेते हैं। जैसे कि ये दिया है, यहाँ दिया सी एस थ्री, ये बी आर, ये यहाँ पर है एच और यहाँ पर दिया हुआ है सी ओ ओ एच, ठीक है। ये मॉलिक्यूल हमको दिया हुआ है। अब हमसे पूछा भाई इसका आर एस कर दो, कर देंगे भाई, क्या परेशानी है। क्या काम करेंगे, सबसे पहले प्रायोरिटी, ये स्टीरियोजेनिक सेंटर है, हाइड्रोजन है तो चौथी प्रायोरिटी तो हमने इसी को दे दी भाई, ठीक है। इनकी बात करें, यहाँ भी कार्बन, यहाँ भी कार्बन और यहाँ कौन है, ब्रोमीन, और ब्रोमीन का एटॉमिक नंबर तो बहुत हाई होता है, तो पहली प्रायोरिटी इसको मिल गई। फिर यहाँ पर गए कार्बन कार्बन, नई बात बनी, आगे गए, यहाँ हाइड्रोजन है, यहाँ ऑक्सीजन है, कौन जीत गया, ऑक्सीजन जीत गया, दूसरी, और ये है तीसरी प्रायोरिटी। अब क्योंकि हाइड्रोजन कौन सी लाइन पर उपस्थित है, हाइड्रोजन उपस्थित है हॉरिजॉन्टल, हाइड्रोजन क्या है, हॉरिजॉन्टल पर उपस्थित है, तो दो कंडीशन है हमारे पास, या तो हम डबल इंटरचेंज करें, या तो हम डबल इंटरचेंज करें, हाइड्रोजन को बिलो the plane लाएँ और नॉमेनक्लेचर कर दें, या फिर डायरेक्ट कर दें। तो आप दो तरीके कर सकते हो। पहला तरीका जो है, पहला तरीका क्या है, पहला तरीका है डबल इंटरचेंज करो। अगर डबल इंटरचेंज करोगे तो क्या करना पड़ेगा, ये दोनों अपनी पोजीशन चेंज कर लेंगे, ये दोनों अपनी पोजीशन चेंज कर लेंगे, अलग-अलग स्टेप में होगा, लेकिन हम बार-बार क्या करेंगे, एक ही बार में दिखा दिया। ये दोनों ने अपनी पोजीशन चेंज कर ली, ये दोनों ने अपनी पोजीशन चेंज कर ली, तो ये हो जाएगा ऐसे, एच आ गया नीचे, सी एस थ्री आ गया ऊपर, यहाँ पर बी आर आ गया ऊपर, सी ओ ओ एच आ गया यहाँ, ठीक है। एक तरीका तो ये है। फिर क्या करेंगे, बी आर को दी थी हमने पहली, ये चौथी प्रायोरिटी थी, ये दूसरी थी और ये तीसरी। चलो भाई वन से चले हम टू की तरफ, टू से चले थ्री की तरफ, वन से टू, टू से थ्री, ठीक है। मूवमेंट कैसा है, क्लॉकवाइज है। मूवमेंट अब कैसा है, क्लॉकवाइज। हाइड्रोजन कहाँ आ गया अब, हाइड्रोजन को हम ले आए बिलो the plane, ठीक है। हाइड्रोजन को क्या लिया, बिलो the plane. अगर दूसरा वाला तरीका आपको टफ लगता है तो आप ये कर सकते हैं, ये वाला तरीका अपना सकते हैं, ये आपकी मर्जी, आप कौन सा तरीका अपनाए, दोनों ही तरीके से आर एस सेम निकलेगा, ठीक है। यहाँ से गए, क्लॉकवाइज मूवमेंट है, हाइड्रोजन कैसा है, बिलो the plane है, हाइड्रोजन कैसा है, बिलो the plane, movement है क्लॉकवाइज, तो ये क्या हो जाएगा, आर। क्या हो गया, आर हो गया, ठीक है। और दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका भाई हम नहीं चेंज कर रहे, हम चेंज नहीं कर रहे, हम तो ऐसे ही करेंगे, जैसा दिया हुआ है इसी में आर एस करेंगे, इसी में करेंगे आर एस। ये पहला, ये चौथा, ये दूसरा और ये तीसरा। हम तो ऐसे ही करेंगे, हमें नहीं जाना भाई पहले इंटरचेंज करो फिर आर एस करो, लंबा लग रहा है, हम नहीं करेंगे, हम तो यहीं से डायरेक्ट कर ले रहे हैं। हमें पता है हाइड्रोजन कैसा है, एबव the plane है, ऐसे ही कर लेते हैं, हाइड्रोजन एबव the plane है, जो भी आएगा उसका क्या कर देंगे, हम उल्टा कर देंगे, ठीक है। तो चलेंगे वन से टू, ये वन है, वन से गए टू, टू से गए थ्री, वन से गए टू, टू से गए थ्री। जब वन से टू, टू से थ्री गए, मूवमेंट देखा तो कैसा है ये मूवमेंट, कैसा है? एंटी क्लॉकवाइज। कैसा है? एंटी क्लॉकवाइज, घड़ी की उल्टी दिशा में। मूवमेंट कैसा है? एंटी क्लॉकवाइज है। एंटी क्लॉकवाइज है तो होना क्या चाहिए था? एस। मूवमेंट कैसा है? एंटी क्लॉकवाइज, होना क्या चाहिए? एस, लेकिन एस नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? एंटी क्लॉकवाइज पे एस ही तो होता है, लेकिन एस नहीं होगा। क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन एबव द प्लेन है, हाइड्रोजन एबव द प्लेन है, तो क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आर। तो चाहे आप इससे निकालें चाहे इससे निकालें, यहाँ भी क्या आया? आर आया, और यहाँ भी क्या आया? आर। तो दोनों ही मेथड से आप आर एस निकाल सकते हैं और दोनों ही मेथड से सेम आएगा। अब आपको कौन सा इजी लगता है वो आप पर डिपेंड करता है कि आप कौन सा मेथड यूज़ करेंगे। मैंने आपको दोनों मेथड्स बता दिए हैं, ठीक है। तो क्या हुआ, यहाँ हाइड्रोजन एबव था, एंटी क्लॉकवाइज गए तो आ एस होना चाहिए था, एस ना होकर के उल्ट उसका क्या हो जाएगा? उल्टा हो जाएगा आर। तो यहाँ पर क्या आएगा? आर, ठीक है। तो इस तरह से हम आर एस करते हैं, ठीक है। सीख गए आप लोग, सीख ही गए होंगे। और देखते हैं एग्जाम्पल्स, और एग्जाम्पल्स देखते हैं। ये तो हम तब की बात कर रहे हैं जब एक स्टीरियोजेनिक सेंटर हो। क्या हो मॉलिक्यूल के अंदर? एक स्टीरियोजेनिक सेंटर हो। एक स्टीरियोजेनिक, एक स्टीरियोजेनिक सेंटर का मतलब अब तक हमने ऐसे मॉलिक्यूल्स का आरएस किया है जहां पर केवल एक ही असममित कार्बन परमाणु था, एक ही असममित कार्बन परमाणु था। अगर हम ऐसे मॉलिक्यूल ले लें जिसमें एक से ज़्यादा असममित कार्बन परमाणु हो तो क्या करेंगे? तो कुछ नहीं करेंगे, वही करेंगे जो अब तक करते आ रहे थे, सेम तरीके से होगा। देख लेते हैं एग्जाम्पल। मान लो ये दिया हुआ है आपको C H O O H H O H H और यहाँ पर दे रखा है C H two O H, ये दे रखा है मॉलिक्यूल। अब पूछा है कि आर एस करो, तो आर एस क्या करेंगे, देखेंगे यहाँ पर कितने एसीमेट्रिक कार्बन है, यहाँ पर दो हैं, इस कार्बन से सी एच ओ है, ओ एच है, एच है, और ये पूरा एक अलग तरीके का ग्रुप लगा हुआ है। इस कार्बन से देखें ओ एच है, एच है, सी एच टू एच है, और ये पूरा एक अलग तरीके का ग्रुप लगा हुआ है। इसका मतलब इसके अंदर कितने केंद्र हैं? दो। तो आर एस भी कितनी बार करना पड़ेगा? दो बार, क्योंकि हर केंद्र पर अगर ये एसिमेट्रिक सेंटर है तो यहाँ पर आर एस करना पड़ेगा, ये भी एसिमेट्रिक सेंटर है तो यहाँ पर भी क्या करना पड़ेगा? आर एस। तो हमको आर एस हर केंद्र पर करना पड़ेगा। जितने एसिमेट्रिक सेंटर होंगे, जितने असममित कार्बन परमाणु उपस्थित होंगे, उन सभी कार्बन परमाणुओं पर हम क्या करेंगे? आर एस करेंगे। तरीका वही सेम है, ठीक है, करते हैं। सबसे पहला काम क्या है? प्रायोरिटी। पहले मैं इस कार्बन की बात कर रही हूँ, कार्बन नंबर वन नाम दे दिया, ये वन है और ये कार्बन नंबर टू है। तो कार्बन नंबर वन की बात कर रही हूँ मैं। सबसे पहले इस पर देखेंगे तो ये स्टीरियोजेनिक सेंटर है, इधर गए ऑक्सीजन, इधर गए हाइड्रोजन, इधर गए कौन है? कार्बन, इधर गए कार्बन है। तो यहाँ ऊपर गए नीचे गए तो दोनों तरफ डायरेक्ट कौन जुड़ा हुआ है? कार्बन। लेकिन इधर गए तो डायरेक्ट कौन जुड़ा हुआ है? ऑक्सीजन। तो कौन जीत गया? ऑक्सीजन जीत गया।
कौन जीत गया? ऑक्सीजन जीत गया। तो इसको मिल गई पहली प्रायोरिटी, क्योंकि कार्बन में ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर ज़्यादा होता है, ठीक है। हाइड्रोजन तो भाई हमें पता ही है, लास्ट में तो सबसे यही आएगा, चौथी प्रायोरिटी। अब बात होती है इस कार्बन की, यहाँ मैं लिख दूं ये कार्बन है और ये भी क्या है, कार्बन है। तो अब बात होती है इन दोनों में किसको हम पहली प्रायोरिटी देंगे, किसको हम दूसरी प्रायोरिटी देंगे। तो देखते हैं ये क्या है, ये इस तरीके से है, ये क्या है, ये इस तरीके से है। कार्बन और ऑक्सीजन के बीच डबल बॉन्ड है और डबल बॉन्ड होगा तो हम क्या करेंगे, पहले डुप्लीकेट करेंगे, ऑक्सीजन पर एक नया बॉन्ड जोड़ेंगे, कार्बन पर एक नया बॉन्ड जोड़ेंगे। ऑक्सीजन से कौन जुड़ेगा, कार्बन, कार्बन से कौन जुड़ेगा, ऑक्सीजन, ठीक है। अब देखेंगे प्रायोरिटी, इस कार्बन पर कौन-कौन उपस्थित है, इस कार्बन पर कौन-कौन उपस्थित है। तो देखें इस कार्बन पर इधर गए ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है, इधर गए ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है, ऊपर गए कौन जुड़ा हुआ है, हाइड्रोजन। तो इस कार्बन पर दो ऑक्सीजन और एक हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है डायरेक्टली। इस कार्बन से डायरेक्टली कौन जुड़ा हुआ है, दो ऑक्सीजन और एक हाइड्रोजन। इस कार्बन की बात करें, इस कार्बन की बात करें, यहाँ कौन कौन जुड़ा हुआ है, इधर गए तो हाइड्रोजन, इधर गए तो ऑक्सीजन, इधर गए तो कार्बन, ठीक है। इस पर डायरेक्टली कौन जुड़ा हुआ है, हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है, डायरेक्ट ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है और डायरेक्ट कौन जुड़ा हुआ है, कार्बन। तो अब देख लो कौन जीत गया भाई, सीधी सी बात है, यहाँ पर एक कार्बन है, एक ऑक्सीजन और एक हाइड्रोजन है, जबकि यहाँ कौन है, यहाँ तो ऑक्सीजन है। ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर हाइड्रोजन से भी ज़्यादा होता है और कार्बन से भी ज़्यादा होता है। ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर हाइड्रोजन से भी ज़्यादा है और कार्बन से भी ज़्यादा है। तो कौन जीत गया, जहाँ पर दो ऑक्सीजन है। हाइड्रोजन तो चलो हाइड्रोजन कैंसिल, लेकिन कार ऑक्सीजन की जगह ऑक्सीजन है। लेकिन कार्बन का कंपैरिजन हाइड्रोजन का कंपैरिजन हाइड्रोजन से करेंगे, नहीं देख पाए क्योंकि दोनों पे बराबर है। ऑक्सीजन का कंपैरिजन ऑक्सीजन से करेंगे, दोनों पे ही ऑक्सीजन है। फिर यहाँ देखेंगे तीसरा ग्रुप, यहाँ कार्बन है और यहाँ कौन है, ऑक्सीजन। और कार्बन और ऑक्सीजन में कौन जीतेगा, ऑक्सीजन। तो ये हो गया हमारा, तो मैं ये मिटा दूं, ठीक है, ताकि होश पोश ना हो जाए। तो जीता कौन, ये जीत गया, इसको मिल गई दूसरा नंबर, और यहाँ पर ये इसको क्या मिल गया, ये वाले ग्रुप को मिल गया तीसरा नंबर, ठीक है। ये वाले ग्रुप जो है, ये पूरा ग्रुप, इसको कौन सा नंबर मिला, तीसरा। पहला नंबर इसे, चौथा नंबर इसको, दूसरा नंबर इसे, और ये आया थर्ड, तीसरा नंबर, ठीक है। दे दी हमने प्रायोरिटी। अब क्या करेंगे हम, मूवमेंट करेंगे क्लॉकवाइज से एंटी क्लॉकवाइज। मैं इंटरचेंज नहीं करूंगी भाई, मुझे इंटरचेंज करना पसंद नहीं है, बार बार इंटरचेंज करो। आप अगर इंटरचेंज करना चाहें तो करना पड़ेगा, तो क्या करना पड़ेगा, इन दोनों की पोजीशन को चेंज करना पड़ेगा और इन दोनों की पोजीशन को चेंज करना पड़ेगा। अब तो बड़े-बड़े ग्रुप लगे हुए हैं, तब तो चलो इंटरचेंज करना इजी था क्योंकि छोटे-छोटे ग्रुप लगे हुए थे। अब तो यहाँ पर बड़ा ग्रुप लगा हुआ है, इसको पूरे की पोजीशन को शिफ्ट करना पड़ेगा। तो मैं तो नहीं करने वाली इंटरचेंज, आप करना चाहो तो आप अपना काम बढ़ा रहे हो, कर सकते हो, किसी ने रोका नहीं है, आप कर सकते हो, अपना काम बढ़ा रहे हो। कैसे करेंगे, मैं तो डायरेक्ट करूँगी, वन से गई टू, टू से गई थ्री, वन से टू की तरफ, टू से थ्री की तरफ। मूवमेंट देखो, मूवमेंट कैसा है? एंटी क्लॉकवाइज है। कैसा मूवमेंट है? एंटी क्लॉकवाइज है, घड़ी की विपरीत दिशा में है। और हाइड्रोजन कैसा है? एबव द प्लेन. यहाँ पर हाइड्रोजन में देख लूँ कैसा है? एबव द प्लेन. और ये कैसा है? एंटी क्लॉकवाइज। जब हाइड्रोजन एबव द प्लेन हो और मूवमेंट एंटी क्लॉकवाइज हो तो ये एस ना होकर के क्या हो जाएगा? आर। तो इसका जो निकल कर आया वो क्या निकल कर आया? आर। इसका मतलब ये जो कार्बन नंबर वन था ये कैसा है? ये जो कार्बन नंबर वन है या कार्बन नंबर टू, वन तो ये था, कार्बन नंबर टू ये कैसा है? आर है। क्या है? यहाँ से इसका नोमेनक्लेचर क्या निकल कर आया? आर। अब इसकी बात कर लेते हैं, <coughs> इस पर आर एस कर लिया, अब इसकी बात करते हैं। पहला काम प्रायोरिटी देना, ये तो चौथी, ये पहली। अब देखेंगे दूसरी प्रायोरिटी किसे देंगे और तीसरी प्रायोरिटी किसे देंगे। अब बात हो रही है इन दोनों की, इन दोनों की, ठीक है। यहाँ गए कार्बन है डायरेक्टली, यहाँ गए कार्बन है डायरेक्टली, नहीं बात बनी, आगे चलेंगे। इस कार्बन से कौन है? दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन है, जबकि इस कार्बन से कौन है? एक ऑक्सीजन यहाँ भी है, एक कार्बन यहाँ है और एक हाइड्रोजन यहाँ पर है, ठीक है। यहाँ तो क्या है? यहाँ तो है दो हाइड्रोजन, इस कार्बन पर कौन है? दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन है, जबकि इस कार्बन पर कौन कौन है? इस कार्बन पर एक ऑक्सीजन है, एक हाइड्रोजन है और एक क्या है? कार्बन। कौन जीत गया? ऑक्सीजन की कंपैरिजन ऑक्सीजन से की, दोनों पर ही है। हाइड्रोजन हाइड्रोजन दोनों पर ही है, लेकिन इस पर हाइड्रोजन है और इस पर कौन है? कार्बन। यहाँ एक हाइड्रोजन है और यहाँ कौन है? कार्बन। कौन जीत गया? कार्बन जीत गया हाइड्रोजन से। तो पहली प्रायोरिटी किसको मिल गई? पहली प्रायोरिटी इसे मिली, चौथी इसको मिली। तो मैं ये यहाँ लिख दूँ। अब हम बात इस कार्बन की कर रहे हैं, इसकी कर रहे हैं, तो पहली प्रायोरिटी इसको, तो यहाँ से तीसरा नंबर हम किसको देंगे? ऊपर वाले को, और चौथा नंबर देंगे इसे, ठीक है। ये वाला जो तीसरा नंबर है ये ऊपर वाले कार्बन के लिए है। अब इस पर अलग से नंबरिंग करेंगे, ठीक है। तो क्या होगा यहाँ पर? तो यहाँ पर होगा वन, वन से कुछ गड़बड़ हो गया, हाँ, ये मिलेगा दूसरा नंबर, दूसरा नंबर इसे मिला, तीसरा नंबर इसको मिला। अब क्या करेंगे? वन से चलेंगे टू, टू से चलेंगे थ्री, वन से गए टू, टू से गए थ्री। अब भी मूवमेंट कैसा है? एंटी क्लॉकवाइज। अब भी मूवमेंट कैसा है? एंटी क्लॉकवाइज है मूवमेंट। तो जब एंटी क्लॉकवाइज है, हाइड्रोजन एबव द प्लेन है, हाइड्रोजन कैसा मौजूद है? तल के ऊपर, एबव द प्लेन है, मूवमेंट है एंटी क्लॉकवाइज, तो ये भी क्या हो जाएगा? ये भी हो जाएगा आर। तो इस वाले कार्बन पर भी क्या हो जाएगा? आर। इसका मतलब ये जो था molecule C H O, O H, H, यहाँ पर भी ओ एच, एच और नीचे C H two O H, तो इस कार्बन पर भी आर निकल कर आया और इस कार्बन पर भी क्या निकल कर आया? आर। तो ये क्या हो गया? अगर मैं इसको वन टू थ्री फोर है तो कार्बन नंबर टू पर भी क्या है? आर, और कार्बन नंबर थ्री पर भी क्या है? आर। इसका मतलब यहाँ पर दोनों कैसे ग्रुप हैं? आर ग्रुप हैं। दोनों कार्बन कैसे हैं? आर आर हैं। समझ में आया? तो इस तरीके से आप आर एस कर सकते हैं। नोट कीजिए, एक और बात, अगर मैं इसकी मिरर इमेज बनाऊं, इसकी मिरर इमेज बनाऊं तो कैसे बनेगी? सी एच ओ अपनी जगह रहेगा, ठीक है। मिरर के इस साइड कौन है? ओ एच, तो ये आ गया ओ एच। इस साइड कौन है? ओ एच, तो ओ एच। दूर कौन है? हाइड्रोजन, हाइड्रोजन। नीचे कौन है? C H two O H. तो यहाँ पर दोनों कार्बन कैसे हैं? आर आर हैं, और ये क्या है? इसकी मिरर इमेज है। और अगर इसकी मिरर इमेज देखिए तो यहाँ पर आर एस निकालने की जरूरत है ही नहीं, क्योंकि आर, अगर ये आर है तो इसकी मिरर इमेज क्या होगी? एस। अगर ये आर है तो इसकी मिरर इमेज क्या होगी? एस, क्योंकि आर की मिरर इमेज, आर का दर्पण प्रतिबिंब कौन होता है? एस होता है, और एस का दर्पण प्रतिबिंब कौन होता है? आर। तो अगर ये इसकी मिरर इमेज है, अगर ये दोनों मॉलिक्यूल मिरर इमेज हैं, जो कि हैं, दिख रहे हैं हमें, दोनों एक दूसरे की क्या है? मिरर इमेज है। तो अगर ये आर निकल कर आया तो मिरर इमेज में क्या होगा? एस। अगर ये आर निकल कर आया तो मिरर इमेज में क्या होगा? एस, क्योंकि आर की मिरर इमेज एस और एस की मिरर इमेज आर होती है, ठीक है। तो ये होगा। चलिए और मॉलिक्यूल करके देखते हैं और एग्जाम्पल करते हैं, ठीक है। बना लिया सी ओ ओ एच, ये ओ एच एच, यहाँ पर ओ एच एच और यहाँ पर दे रखा है सी एच थ्री, ठीक है। अब यहाँ पर देखें, यहाँ पर भी दो एसिमेट्रिक कार्बन है, एक ये वाला कार्बन एसिमेट्रिक है क्योंकि इससे भी चार अलग-अलग ग्रुप जुड़े हुए हैं, और ये वाला कार्बन भी एसिमेट्रिक है, इससे भी चार अलग-अलग ग्रुप जुड़े हुए हैं। तो अलग-अलग कार्बन पे अलग-अलग स्टीरियोजेनिक सेंटर पे अलग-अलग आर एस करेंगे। दो सेंटर हैं तो दोनों जगह करना पड़ेगा क्योंकि दो एसिमेट्रिक सेंटर हैं, तो कैसे करेंगे? वही काम, प्रायोरिटी देना। ये तो हाइड्रोजन भैया इनको तो चौथी प्रायोरिटी दे दी, ठीक है। ये ऑक्सीजन भैया इनको पहली प्रायोरिटी दे दी क्योंकि डायरेक्टली अटैच है कार्बन से, कार्बन से डायरेक्टली अटैच है, पहली प्रायोरिटी। बात करेंगे इन दोनों की, बात करेंगे इन दोनों की, तो मैं इसको ऐसे लिख दूं खोल के, सी ओ ओ एच, यहाँ पर क्या है? डबल बॉन्ड। आप पहले ही डबल बॉन्ड को खोलकर लिख लीजिए तो आपको ज़्यादा आसानी होगी। तो डबल बॉन्ड को डुप्लीकेट कर लीजिए, ऑक्सीजन से एक नया बॉन्ड, कार्बन से एक नया बॉन्ड, कार्बन से जुड़ेगा ऑक्सीजन, ऑक्सीजन से जुड़ेगा कार्बन, ठीक है। अब इन दोनों में हमको देखना है, इसमें इन दोनों को तो दे दी हमने पहली और चौथी, अब इसमें और इसमें देखना है कि कौन जीतेगा। तो इस कार्बन से कौन जुड़ा हुआ है? ऑक्सीजन, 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 यानी इस कार्बन से तीन ऑक्सीजन जुड़े हुए हैं, तीन ऑक्सीजन जुड़े हुए हैं डायरेक्टली, तीन ऑक्सीजन जुड़े हुए हैं। इस कार्बन पर देखें, यहाँ से यहाँ है, इस कार्बन पर देखें तो एक ऑक्सीजन है, एक हाइड्रोजन है, एक कार्बन है। इस पे तीनों ऑक्सीजन है और इस पर एक ही ऑक्सीजन है, बाकी हाइड्रोजन और कार्बन है। तो कौन जीत गया? अगर ऑक्सीजन ऑक्सीजन दोनों पर कंपेयर किया तो एक एक तो दोनों पर है। यहाँ पर देखें ऑक्सीजन है, यहाँ कौन है? हाइड्रोजन। कौन जीता? ऑक्सीजन। यहाँ देखें ऑक्सीजन है, यहाँ कौन है? कार्बन। कौन जीता? ऑक्सीजन। यानी ये वाला ग्रुप जीत गया। तो इसको हमने दे दिया दूसरा नंबर। पहली प्रायोरिटी, चौथी प्रायोरिटी, दूसरी प्रायोरिटी, तो तीसरी प्रायोरिटी किसको मिलेगी? इस वाले ग्रुप को।
ये ग्रुप को कौन सी प्रायोरिटी मिल गई? ये पूरे ग्रुप को तीसरा नंबर। कौन सा नंबर मिला इसे? तीसरा नंबर। अब हम क्या करेंगे, यहाँ देखेंगे हाइड्रोजन कहाँ पर है, हाइड्रोजन मौजूद है एबव द प्लेन। इस लाइन पर इसका मतलब क्या है, एबव द प्लेन है, हाइड्रोजन एबव द प्लेन है, तो वही काम करेंगे। वन से गए टू, टू से गए थ्री, गए वन से टू, टू से थ्री। मूवमेंट कैसा है? एंटी क्लॉकवाइज। मूवमेंट कैसा है? एंटी क्लॉकवाइज है, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज है। और हाइड्रोजन कैसा है? Above the plane. Anti clockwise है तो एस होना चाहिए था, मूवमेंट एंटी क्लॉकवाइज है, एस होना चाहिए था, लेकिन हाइड्रोजन एबव द प्लेन है, हमारा हाइड्रोजन एबव द प्लेन है, इसलिए ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आर। क्या हो जाएगा यहाँ पर? ये कार्बन पर कैसा हो जाएगा? आर हो जाएगा। क्यों हुआ? क्योंकि हाइड्रोजन एबव है तो मूवमेंट एंटी क्लॉकवाइज होगा, तो ये क्या हो जाएगा? आर। अब इस कार्बन की बात करते हैं, इस पर तो कर लिया नॉमेनक्लेचर, अब इस पर भी बात कर लेते हैं। इस कार्बन पर भी ऐसे ही करेंगे, प्रायोरिटी देंगे पहले। तो ये तो ऑक्सीजन भैया है, पहली प्रायोरिटी इन्हीं को मिलेगी, हाइड्रोजन भैया चौथी प्रायोरिटी इनको मिलेगी, क्योंकि ऑक्सीजन भैया डायरेक्टली अटैच है तो इनको पहली प्रायोरिटी। बात करेंगे इन दोनों भैयाओं की, ये भी कार्बन, ये भी कार्बन, इस कार्बन से जुड़ा हुआ यहाँ जो कार्बन है इससे डायरेक्टली ये भी कार्बन है, ये भी कार्बन है, नई बात बनी। आगे चलते हैं, इस कार्बन से तीन हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं, इस कार्बन से तीन हाइड्रोजन है, जबकि इस कार्बन से कौन है? ऑक्सीजन है, हाइड्रोजन है, कार्बन है, यानी कि इससे तो ज़्यादा ही एटॉमिक नंबर वाले ग्रुप जुड़े हुए हैं। तो दूसरी प्रायोरिटी ये कौन से नंबर पर आ जाएंगे? ये आ जाएंगे तीसरे नंबर पर, और ये जीत जाएगा। ऊपर वाला ये जो ग्रुप है ये क्या हो जाएगा? जीत जाएगा। जीत गया ये ग्रुप, इसको कौन सा नंबर मिला? दूसरा नंबर। कौन सा नंबर मिला? दूसरा। ये जीत गया। ऊपर वाले ग्रुप को कौन सा मिला? दूसरा मिला। तो अब क्या करेंगे? वन से गए टू, टू से गए थ्री, वन से टू, टू से थ्री। मूवमेंट कैसा है? क्लॉकवाइज। मूवमेंट कैसा है? क्लॉकवाइज है। क्लॉकवाइज है तो क्या होना चाहिए था? आर। मूवमेंट क्लॉकवाइज है तो क्या होना चाहिए था? आर। लेकिन आर नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि हाइड्रोजन कैसा है? Above the plane. Clockwise movement है, आर होना चाहिए था, लेकिन होगा नहीं क्योंकि हाइड्रोजन एबव द प्लेन है, और एबव द प्लेन है तो ये आर का क्या हो जाएगा? एस। तो ये वाला कार्बन कैसा निकला? एस। ये वाले कार्बन पर क्या आया? आर, और ये वाले कार्बन पर आया एस। तो इस तरह से अगर एक मॉलिक्यूल के अंदर एक से ज़्यादा स्टीरियोजेनिक सेंटर हो तो हर सेंटर पर आर एस करना पड़ेगा। इसी तरीके से आप सभी सेंटर्स पर आर एस करेंगे। तो मैं ऐसे लिख दूं साफ साफ, ये था C O O H, O H H, इधर था ओ एच एच और नीचे था सी एच थ्री। तो ये वाला कार्बन क्या है? ये वाला कार्बन है आर। ये वाला कार्बन कैसा आया? ये वाला कार्बन है आर। इस पर कैसा निकल कर आया? आर। और ये वाला कार्बन कैसा निकल कर आया? एस। ये आर और ये एस। अगर मैं इसकी मिरर इमेज बनाऊं, इसकी मिरर इमेज बनाऊं तो ऐसे ही बनेगी। सी ओ एच अपनी जगह पर रहेगा, सी एच थ्री यहाँ आ गया, ये एच है इधर तो इधर भी एच, इधर ओ एच आ जाएगा, इधर ओ एच है तो इधर भी ओ एच, इधर क्या आ जाएगा एच। तो ये क्या है, इसकी मिरर इमेज है, और मिरर इमेज है तो उल्टा ही होता है। अगर मिरर इमेज में इस कार्बन पर, अगर इस कार्बन पर आर है तो मिरर इमेज में यहाँ पर क्या हो जाएगा, एस, क्योंकि आर की मिरर इमेज क्या होती है, एस। अगर इस कार्बन पर एस है तो इसकी मिरर इमेज है ये, तो एस की मिरर इमेज क्या होगी, आर, तो ये कार्बन क्या हो जाएगा, आर, क्योंकि आर की मिरर इमेज एस होती है और एस की मिरर इमेज आर होती है। ठीक है, तो इस तरह से हम नॉमेनक्लेचर करेंगे अपने ऐसे मॉलिक्यूल्स का जिनमें एक से ज़्यादा स्टीरियोजेनिक सेंटर हैं। I hope कि आपको समझ में आया होगा और बहुत से एग्जाम्पल्स आपको करके देखने हैं। नहीं समझ में आए तो वीडियो को रिवाइंड कर करके देखिए, आपको अच्छे से समझ में आ जाएंगे और आप आर एस कर सकते हैं। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, thank you.